सभी भाइयों को मंजीत यादव की तरफ से नमस्कार। आज हम अपने फार्म से जो सेल होके एनिमल गए हैं उनके बारे में आपको बता रहे हैं, जो कि अदर स्टेट गए हैं। क्या रिस्पांस हमारे व्यूअर हमें दे रहे हैं वो उनके मुख से सुनिए। तो जो भाई नए जुड़े हैं चैनल पे वो सब्सक्राइब करें ताकि आगे जो भी न्यू वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन आपको मिले। ये भैंस चरणजीत सिंह जो कि जगराओं पंजाब के रहने वाले हैं, उनके पास गई थी। पाँच दिन की सोई हुई थी, जो कि इसमें चौदह लीटर दूध तैयार था। इसके नीचे फीमेल काफ थी, इसकी वीडियो भी डाली थी। तो आगे चरणजीत जो भाई हैं हमारे पंजाब से, जिन्होंने फ़ोन पे ऑर्डर किया था, वो खुद बताएंगे आपको कि क्या रिस्पॉन्स आ रहा है पशुओं का।
ਹਾਂਜੀ ਬਾਈ, ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਇਹ ਮੱਝ ਆਪਾਂ ਹਰਿਆਣੇ ਤੋਂ ਮੰਗਾਈ ਆ, ਦੂਜੇ ਸੂਏ ਝੋਟੀ ਆ ਤੇ yadav dairy farm ਵਾਲਿਆਂ ਤੋਂ, ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਯਾਦਵ ਤੋਂ। ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗਾ, ਝੋਟੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ, ਦੁੱਧ ਵੀ ਪੂਰਾ ਵਾ। ਜਿਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦਾਣਾ ਪਾਉਣ ਨੂੰ ਫੀਡ ਬਾਰੇ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਵੀ ਆਹ ਚੀਜ਼ ਪਾਇਓ, ਜਿੰਨਾ ਦੁੱਧ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗਾ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਮੱਝ ਆ। ਤੇ ਮਨਜੀਤ ਯਾਦਵ ਬਾਈ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਵਧੀਆ ਮੱਝ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਿਵੇਂ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨੂੰ ਠੇਸ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਣ ਦਿੱਤੀ। ਧੰਨਵਾਦ।
तो ये झोटी हमारे फार्म से ही गई थी। देखिए काफ़ी शो क्वालिटी की झोटी थी। मैंने भाई वीडियो में भी आपने इसको देखा था, मैंने बताया था कि टाइट अडर की झोटी है। दूसरी झोटी हमारी गई थी, ये है दिनेश भाई साहब हैं जो कि नोएडा के रहने वाले हैं, यूपी के। ये आपने देखा था खुले सींग की बड़े आर्डर की जो झोटी थी, ये यूपी के अंदर गई है। ये अभी फ़िलहाल दूध प्रोडक्शन जो मिल्क की है वो काफ़ी अच्छी दिखा रही है। तो ये तीसरे नंबर पे झोटी है, ये पानीपत के अंदर गई थी, जिनकी एक पंडित जी हैं जिनके पास हमारी पहले भी भैंस गई थी, तो वहाँ से अच्छा रिस्पॉन्स आया। ये झोटी शायद मैंने आपको दिखाई नहीं, क्योंकि ये जैसे ही हमारे घर आई थी, आते ही वहाँ पे जो पानीपत के अंदर डाडोला गांव के निवासी हैं, उन्होंने इसे फ़ोन पे ही ऑर्डर कर लिया था। तो ये झोटी चार दांत थी, कम से कम पंद्रह से सत्रह दिन की सोई हुई कटड़ी नीचे थी, और इसमें मिल्क अभी तैयार था तेरह से चौदह लीटर, क्योंकि फर्स्ट टाइमर काफ़ी लंबे समय तक दूध की प्रोडक्शन दिखाती है। आप ये झोटी जो देख रहे हैं, ये आपने वीडियो में भी देखी होगी। ये महेंद्रगढ़ ज़िले में।
मुकेश भाई साहब के घर गई है। वहाँ से इस झोटी का भी अच्छा रिस्पांस आया है दूध का, क्योंकि हर जगह से अगर वीडियो हम कर नहीं पाते, नहीं ही नहीं ही मैं कभी अपने पशुओं की लोडिंग दिखाता हूँ। और ज़्यादा तो ये एनिमल हमारे फार्म से सेल हुए, जो कि इनका काफ़ी अच्छा रिस्पांस आया। ये लोडिंग दिखाने का कोई मकसद नहीं था, खाली लंबे समय से यूट्यूब पे हरियाणा के अंदर जो एक दूसरे के ऊपर मौखिक कटाक्ष हो रहे हैं, मैं उन सभी भाइयों से कहना चाहूँगा कि एक दूसरे पर कटाक्ष करने से अच्छा आप लोग मेरे हिसाब से वर्क पे ध्यान दें। दूसरा जो मैं कहना चाहूँगा, किसी के पशु को गलत ठहराने की कोशिश ना करें, क्योंकि पशु है कोई मशीन नहीं। लंबे जो एक सफ़र तय करके जाते हैं तो सेटिंग होने में टाइम लग जाता है। जैसे भाई ने ये जगराओं से थे, इन्होंने मेरी बात और फीड शेड्यूल माना तो पशु जल्दी सेट हुआ। और आप लोग कमेंट सेक्शन में बताना अगर आप कहोगे तो हम हमारे घर का फीड का जो शेड्यूल है वो आपके साथ शेयर करेंगे। तो लास्ट में जो भाई नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि।